आयोध्या में 22 जन्वरी को प्रस्ताविद भगवान श्री राम की प्रान प्रतिष्ठा समारो कारेक्रम के तार्तमे में मध्य प्रदेश राज्य शासन के निर्देशों के अनुसार सभी मंदिरों की साफ सफाई के लिए स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है इसी परिपेक्ष में देवताला विधान सभा क्षेत्र के विधायक वपूर्व विधान सभा अध्यक्ष गिरीश गौतम मौगंज कलेक्टर अजय श्रीवास्तव एवं नगर परिशद अध्यक्ष नागिता गुपता सहित अन्य जन्प्रतिनिधियों की उपस्तिती में 19 ज श्रमदान कर मंदिर परिसर की सफाई किये इस अवसर पर अनुविभागिया अधिकारी राजस मौगंज वी के पांडे तहसीलदार मान सिंग आर्मो सहित अन्य जन्प्रतिनिधियों ने भी मंदिर परिसर की सफाई के लिए श्रमदान किया हमारे प्रधानमंती मोदी जी का वैसे आप जानते हैं सुच भारत का हमेशा से नारा रहा है चूकि 22 तारी को हम रामदाला भगमान की प्राण पतिष्ठा करने जा रहे हैं इसलिए तमाम मंदिरों में हर जगह सफाई अभियान चल ला है उसी तारतरम में हम सब मकारगरता होने मिल करके और यहां पर हमारे अश्टबजी माता के हां आकर के सफाई का भियान जलाया है